Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. जैसा कि जानते हैं हम लोग मध्यकालीन भारत चल रहा था और इसमें हम लोग आज देखने वाले हैं शिवाजी का जो मराठा साम्राज्य था उसमें जो उन्होंने अष्टप्रधान सेनाएं बनाई हुई थी। अष्टप्रधान सेना तो नहीं कहा जा सकता है, मतलब आठ लोगों की एक ऐसी कमेटी बनाई गई थी जिसको अष्टप्रधान कहा गया था, जो कि बहुत ही वर्सेटाइल जीनियस होते थे, बहुत ही महत्वपूर्ण लोग होते थे वो वहाँ के साम्राज्य के लिए। जिस प्रकार की आपने अकबर में देखा था नवरत्न थे, और जैसे कि आप बात करें कृष्णदेव राय की तो उनके दरबार में अष्ट दिग्गज थे, वैसे ही शिवाजी के दरबार में अष्टप्रधान थे। तो आइए इसको जो है हम लोग समझते हैं कि यह वहाँ के संचालन में, साम्राज्य संचालन में कितनी भूमिका थी अष्टप्रधान की, और जो अष्टप्रधान का पद था वह किस प्रकार था, इसको हम लोग देखते हैं। तो उस समय उसको कुछ कहते थे, क्या कहा जाता था, क्या वर्ड था, और अभी उसको क्या कहा जाता है, या, या अभी अगर उस एवज में समझें तो उसको क्या कहा जाएगा, इसको हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले है पेशवा, है ना। शिवाजी मराठा साम्राज्य काल में जो पेशवा शब्द था इसका अर्थ क्या होता था? तो पेशवा का अर्थ होता था प्रधानमंत्री। पेशवा का अर्थ क्या होता था? प्रधानमंत्री। यही मुगल के समय में आप जानते हैं कि इसको वजीर कहते थे, वजीर होता था प्रधानमंत्री, उसको भी हमने पढ़ाया है। तो यह भी आप यहाँ जो पेशवा है, अर्थात मराठा साम्राज्य में जो पेशवा है वह प्रधानमंत्री है, और यह क्या करता था? यह राज्य का प्रशासन एवं अर्थव्यवस्था, प्रशासन और अर्थव्यवस्था, एक नंबर में राज्य का प्रशासन देखता था और दूसरा अर्थव्यवस्था की देखरेख करता था। अब प्रधानमंत्री हुआ तो क्या हुआ, आप समझ ही समझ ही पा रहे होंगे कि अगर कहीं का कोई प्रधानमंत्री हुआ तो मतलब क्या हुआ, तो वह प्रधानमंत्री का क्या कार्य था? राज्य का प्रशासन भी देखना एवं अर्थव्यवस्था की भी देखरेख करना। तो शिवाजी के काल में प्रधानमंत्री को क्या कहा जाता था? पेशवा। शिवाजी के काल में प्रधानमंत्री को क्या बोला जाता था? पेशवा बोला जाता था। या फिर आप कहें मराठा साम्राज्य में प्रधानमंत्री को, एक ऐसा मंत्री जो सबसे प्रधान है उसको क्या कहा जाएगा प्रधानमंत्री को, तो उसको पेशवा कहा जाता था। कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है निम्नलिखित में से पेशवा का अर्थ क्या होता है, तो आपको इसको मार देना है प्रधानमंत्री। दूसरा है सरी ए नौबत। सरी ए नौबत, इसका अर्थ होता है सेनापति। सेनापति मतलब सैन्य प्रधान। यह भी आप जान ही रहे होंगे कि सेनापति होने का अर्थ क्या होता है, तो वह क्या हो गया? सैन्य प्रधान, मतलब जो सैन्य जन है, जो सैनिक है, उनमें जो सबसे प्रधान हुआ वह कौन हो गया? सेनापति। और क्या, बहुत सारे सैनिकों में भी अलग-अलग सेनापति होते थे, जिसका कि एक मुख्य सर्वोच्च सेनापति होता था। तो इस तरह करके आप सेनापति का अर्थ भी समझ सकते हैं। इसको जो मराठा साम्राज्य में क्या कहा जाता था, तो सरी ए नौबत। क्या है? सरी ए नौबत, अर्थात सेनापति जो सैन्य प्रधान होते थे। ठीक है, चलिए सरी ए नौबत हो गया। सरी ए नौबत मतलब सेनापति जो सेना का प्रधान होता था, सैन्य प्रधान होता था। तीसरा है अमत्य, है ना, अमात्य। आपने बहुत सारा सीरियल में भी देखा होगा, इस सुना होगा अमत्य। अमत्य इस वर्ड को बहुत ही ज्यादा सुना होगा। ये अमित, यह जो अमात्य हुआ, यह अमात्य का अर्थ होता है राजस्व मंत्री। राजस्व मंत्री मतलब आय व्यय का लेखा जोखा। राजस्व का अर्थ आप समझते होंगे। राजस्व का अर्थ मतलब क्या हुआ, देखिए राजस्व राजपत्रिक, यह सब चीज जो है एक ही थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। अगर राजस्व की बात की जाए तो राजस्व का मतलब कर भी होता है, टैक्स भी होता है, उसको भी राजस्व बोलते हैं हिंदी में। तो यह जो है आपका अमात्य जो होता है यह राजस्व मंत्री होता था और ये क्या था, आय और व्यय का लेखा जोखा भी रखता था। आय और व्यय का लेखा जोखा रखने का अर्थ क्या हुआ, जो साम्राज्य है उसमें जो आय हुई और जो उसमें सेना पर खर्च किया गया और भी जिन जिन कार्यों में खर्च किया गया, इसका लेखा जोखा रखने वाला कौन होता था, तो यह होते थे अमात्य। कौन होते थे? अमात्य। ठीक है, आप अमात्य का चाणक्य वाला जो सीरियल है उसमें भी आपने इसका यूज देखा होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, है ना। वाकयानवीस, वाकयानवीस क्या होते थे, तो ये सूचना, गुप्तचर एवं संधि विग्रह के विभागों का अध्यक्ष होता था। यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वाकयानवीस क्या होता था, तो जो वाकयानवीस होते थे ये सूचना, है ना, गुप्तचर एवं संधि विग्रह के विभागों का अध्यक्ष होता था। अब देखिए, सूचना तो आपको समझ में आ गया होगा, गुप्तचर व्यवस्था भी समझ में आ गई होगी, लेकिन ये संधि विग्रह क्या हुआ? संधि विग्रह के विभाग का अध्यक्ष के होने का अर्थ हुआ, संधि मतलब होता है मिलन और विग्रह का मतलब होता है विक्षोभ या अलग होना। तो यह संधि विग्रह मतलब कि जो उसके जुड़ाव का, जो दो आदमी के बीच मान लीजिए कोई तरह का विवाद होता है, तो वह संधि विग्रह के भी विभाग के अध्यक्ष कौन होते थे, तो यह हो गया वाकिया नवीस। कौन होता था? वाकिया नवीस। तो शिवाजी के काल में या मराठा साम्राज्य काल में वाकिया नवीस कौन होते थे, जिसके पास सूचना विभाग हो, गुप्तचर विभाग हो एवं संधि विग्रह के विभागों का जो अध्यक्ष हो, उसको हम लोग क्या बोलते थे, सॉरी उस मराठा साम्राज्य में उसको क्या कहा जाता था, तो उसको कहा जाता था वाकिया नवीस। क्या कहा जाता था? वाकिया नवीस। यह भी पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए अब पांचवा है चिटनिस, है ना। चिटनिस, चिटनिस कौन होते थे, तो ये राजकीय पत्रों को पढ़कर उसकी भाषा शैली को समझाते थे। यह जो चिटनिस था ये क्या था, राजकीय पत्रों को पढ़कर। आपको लगता होगा कि इसका रोल कुछ खास नहीं है, लेकिन बहुत ही खास रोल है। अगर यदि मान लीजिए किसी ऐसी जगह से पत्र आती है जिसको जिसको कि कोई अलग भाषा में लिखा गया है, तो उसको सा, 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 जो सा, सामने जो शासक है उसको कौन समझाएगा कि ये, ये क्या लिखा हुआ है, तो उसके लिए जो था ये चिटनिस था। चिटनिस क्या करते थे, राजकीय पत्रों को पढ़कर उसकी भाषा शैली को समझाते थे। अर्थात राजकीय पत्र चाहे अपने राज्य का हो या किसी दूसरे राज्य से राजा को आमंत्रित के लिए कोई कोई भी पत्र हो, तो उसको कौन पढ़ता था, उसको पढ़ता था चिटनिस। कौन पढ़ता था? चिटनिस। इसका कार्य क्या था, राजकीय पत्रों को पढ़कर उसकी भाषा शैली को समझाना, समझना या समझाना। ठीक है, आगे देखिए, आगे है सुमंत, मोस्ट इंपॉर्टेंट है सुमंत। ये किसको बोलते थे? विदेश मंत्री, है ना, विदेश मंत्री सुषमा स्वराज। सुमंत सुषमा स्वराज सु से सुमंत, ये याद रखिएगा। विदेश मंत्री, तो विदेश मंत्री कौन हो गया? सुमंत। सुमंत किसको बोलते थे? विदेश मंत्री को, है ना। मराठा साम्राज्य के अष्टप्रधान में एक प्रधान कौन है? तो इसका नाम है सुमंत। उस सुमंत का अर्थ क्या हुआ? विदेश मंत्री, है ना, विदेश मंत्री, फॉरेन मिनिस्टर। चलिए सातवां देखते हैं, पंडित राव। पंडित राव क्या होता था? ये धार्मिक कार्यों के लिए तिथि का निर्माण करता था। तिथि का निर्माण करने का अर्थ क्या हुआ कि किस दिन कोई काम करेंगे तो वह हमारे लिए सही होगा, अर्थात ग्रह नक्षत्रों के बारे में जानना और उसको जान करके किसी भी चीज का जो एक शुभ मुहूर्त होता है उसको बताने वाला वो क्या कहलाता था? पंडित राव। क्या बोलते थे इसको? पंडित राव। तो शिवाजी के अष्टप्रधान में एक प्रधान कौन थे? पंडित राव भी एक पद था जिसका अर्थ था धार्मिक कार्यों के लिए तिथि का निर्माण। धार्मिक कार्यों के लिए तिथि का निर्माण करना। धार्मिक कार्यों के लिए तिथि का निर्माण कौन करता था? तो ये पंडित राव करते थे। कौन करते थे? पंडित राव। आठवां है सबसे लास्ट में न्यायाधीश। न्यायाधीश तो आप जान ही रहे हैं। न्यायाधीश क्या है? तो ये न्याय विभाग का प्रधान। जो न्याय विभाग का प्रधान होता था उसको क्या बोला जाता था? न्यायाधीश। न्याय विभाग के प्रधान को क्या कहा जाता था? न्यायाधीश। तो एक बार पुनः देख लेते हैं। पेशवा तो प्रधानमंत्री, जान ही रहे हैं इसका क्या कार्य होगा। सरी ए नौबत सेनापति, सरी ए नौबत सेनापति तो सैन्य प्रधान जान ही रहे हैं। अमात्य, अमात्य बहुत इंपॉर्टेंट है, ये राजस्व मंत्री है, अर्थात आय व्यय का लेखा जोखा कौन रखेगा? अमात्य रखेगा। वाक्यानवीस है ना, वाक्यानवीस सूचना गुप्तचर एवं संधि विग्रह, सूचना गुप्तचर एवं संधि विग्रह का जो विभागों का अध्यक्ष कौन होता था? तो ये हो गया वाक्यानवीस। पांचवा है चिटनीस। चिटनीस तो राजकीय पत्रों को पढ़ना और समझाने का काम करता था। ये कौन होता? चिटनीस, जो राजकीय पत्रों को पढ़कर उसकी भाषा शैली को समझाता था। छठा है सुमंत। सुमंत हो गया विदेश मंत्री। और सातवां पंडित राव, ये आप पंडित मीन्स पंडित राव जान ही रहे हैं, ये धार्मिक कार्यों के लिए तिथि का निर्माण करते थे। मतलब किस तिथि को कौन सा धार्मिक कार्य करना चाहिए उचित होगा, यह यथोचित जो है किसी भी कार्य को करने का समय बताते थे, तिथि बताते थे। और आठवां है न्यायाधीश, जिसको आप जान ही रहे हैं न्याय विभाग का प्रधान। तो हमको लगता है आपको यह अष्ट प्रधान अगर आप एक दो बार वीडियो को देखते हैं सब याद हो जाएगा। हमको लगता है आपको याद भी हो गया होगा। इसमें से कोई भी पूछे तो आप बता सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम वाक्यानवीस, वाक्यानवीस क्या है? सूचना, गुप्तचर और संधि विग्रह का जो अध्यक्ष होता था। तो इस तरह करके हमको यह आठों अष्ट प्रधान भी याद रखना चाहिए, क्योंकि यह ऑब्जेक्टिव प्रश्न में पूछ दिया जाता है। और जैसा कि आप जानते हैं हम सिलसिलेवार ढंग से पढ़ाते जाते हैं एक ओर से, तो आज ये पड़ाव थी अष्टप्रधान की। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें, वृद्धजनों की सेवा अवश्य करें। धन्यवाद।